नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गगन और स्वागत है आज की इस वीडियो में जहां हम बात करने वाले हैं Sonalika Tiger electric के बारे में। जी हां, आज ये हमारे साथ में Electric Tractor खड़ा है। अब तक इलेक्ट्रिक जो है सबसे पहले हमने शुरुआत की थी बाइक्स पे देखने की, फिर कार्स में जो है थोड़ा कॉमन होने लगा, लेकिन अब ट्रैक्टर्स में भी जो है Electric Tractors हमें देखने को मिलेंगे। ज़्यादा काम ये किसान भाइयों के ही आने वाला है, आ, क्योंकि ऑब्वियसली ट्रैक्टर है, फार्म एक इक्विपमेंट है और फार्म से ही ज़्यादा चलेगा, रोड पे उतना यूजेज इसके नहीं है, लेकिन डेफिनेटली ऑटोमोबाइल है तो हमारे चैनल पे होना ज़रूरी है। तो चलिए बात करते हैं क्या क्या चीज़ें हैं, कैसा काम करता है, क्या क्षमता है, कितने का पड़ेगा, सब चीज़ों की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि क्या क्या चीज़ें दी गई है ट्रैक्टर में, उसके बाद बात करेंगे क्षमता कितनी है ट्रैक्टर की, कितना वजन उठा लेता है, कितनी देर, क्या सब चीज़ें हैं, कंपनी क्या प्रोवाइड करती है, कोई वेरिएंट आता है नहीं आता है, कहाँ कहाँ मिल जाएगा, इन सब चीज़ों की बात करेंगे। आगे की ओर आप देखेंगे तो जहाँ पे इंजन आता था, जहाँ पे डीजल टैंक आता था, वहाँ पे आपके पास में बैटरी पैक दिया गया है। बैटरी पैक जो है वो एक इलेक्ट्रिक वाहन का सबसे महंगा जो पार्ट है वही होता है। हाइड्रोलिकली ये खुल जाता है और यहाँ पर आप ये देख पा रहे हैं बैटरी पैक है, जर्मन टेक्नोलॉजी से निर्मित है और लगभग लगभग आठ घंटे का बैकअप आपको ये बैटरी देगी, जिस हिसाब से कंपनी ने क्लेम किया, सोनालिका ने क्लेम किया है। अब यहाँ पे क्या है कि आठ घंटे का बैटरी बैकअप देगी, लेकिन चार्ज होने में कितना वक्त लगेगा ये एक मुख्य सवाल है। तो चार्ज आप यहाँ से कर सकते हो, ये जो आप देख पा रहे हो यहाँ से चार्ज कर सकते हो, लेकिन चार्जर आपको दो ऑप्शन दिए जाएंगे। एक दिया जाएगा कि भैया जो आप ट्रैक्टर खरीदोगे उसके साथ में एक स्लो चार्जर आएगा जो कि आपका आठ से दस घंटे में इसको चार्ज कर देगा। एक आप पैसे दे के फास्ट चार्जर भी खरीद सकते हो। फास्ट चार्जर जो है वो आपका लगभग तीन एक घंटे में चार्ज कर देगा, लेकिन वो जो है थोड़ा सा उसके लिए पैसे आपको देने पड़ेंगे। अच्छी बात यह है कि दोनों चार्जर जो है वो आप घर में लगा सकते हो। ऐसा नहीं है कि कहीं कि ज़्यादा पावर की ज़रूरत है, ज़्यादा वोल्टेज की ज़रूरत है। आप घरों में, खेतों में, जहाँ पे भी आपके पास में छोटा मोटा प्लग है, सॉकेट है, वहाँ पे आप उसको लगा के चार्ज कर सकते हो। वो एक अच्छी बात है इसके बारे में। ये आप जो देख पा रहे हो ये एक मोटर है जो कि हाइड्रोलिक पीछे वाला जो होता है उसको रन करती है, और जो मेन मोटर है जो ट्रैक्टर चलाती है वो यहाँ पे आपको दिख रही है, जिसके लिए पंखा भी दिया गया है। इस तरह भी पंखा है, उस तरह भी पंखा है, और ये पंखा जो है मोटर को ठंडा रखने का काम करता है। बंद हो गया यहाँ से। ये लाइटें दी गई है यहाँ पे, प्रोजेक्टर हेडलैम्प इनको बोलते हैं। कार्स कार्स में आपने देखा होगा महंगी गाड़ियों में दिए जाते हैं ये, और यहाँ पे भी जो है प्रोजेक्टर हेडलैम्प का इस्तेमाल किया गया है। थ्रो इनका बहुत अच्छा है, हालांकि ये सोनालिका का कहना है, हमने इसको ट्राई नहीं किया है क्योंकि हम इसको दिन में देख रहे हैं। तो मैं आपको फिर भी जला के दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये नीचे वाले बीम यहाँ पे जल गई है आपके सामने। ना ही सिर्फ ये, पीछे की ओर जो है ये लाइटें भी आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जल गई है। और अगर आपको पीछे कोई बांधना है, कुछ इम्प्लांट लगाना है, तो उस वक्त आप जो है इस लाइट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये लाइटिंग ऑप्शन जो है आपके पास में यहाँ पे है। इसको करते हैं हम बंद।
और आपको एक और बढ़िया चीज़ दिखाता हूँ, यहाँ पे इलेक्ट्रिक का लोगो लगा हुआ है, इधर सोनालिका लिखा हुआ है, ये बड़े बड़े आपके पास में कांच लगे हुए हैं। अच्छी चीज़ क्या है कि ये ट्रैक्टर में आता है एक इंस्ट्रूमेंट कंसोल, जो कि आपको अगर ट्रैक्टर में कुछ खराबी वराबी हो या बाकी चीज़ें जैसे कि क्या स्पीड वगैरह है वो सब यहीं दिखा देता है। तो ये देखो यहाँ पे दिखा रहा है, ये तो बैटरी दिखा रहा है कितनी बैटरी बची है इसकी। ये यहाँ पे जो है आपके पास में स्पीड दिखा रहा है, और आप जो इसको दबाएंगे, ये दबाने पर आपको एरर कोड वगैरह कुछ होता है तो यहाँ दिखा देगा कि क्या है operating condition, throttle command, pod क्या कितना लग रहा है, जो है वो सब चीज़ें भी आपको यहाँ दिखाएगा। और अप डाउन करने पर और बहुत सारी चीज़ें जो है यहाँ दिखाता है, वो बहुत बढ़िया चीज़ है। कुछ भी अगर एरर होगा तो यहीं दिखा देगा कि भैया आपकी गाड़ी में ये समस्या है या ये चीज़ ऐसे करानी है। आप देखो इसमें सर्विस वगैरह कुछ नहीं होगी गाड़ी की, क्योंकि इंजन नहीं है तो कोई भी oil oil change, air filter वगैरह चेंज करने वाला कोई भी सिस्टम इसमें है नहीं, तो सर्विस वगैरह इसका कुछ नहीं होती। लेकिन कुछ कुछ चीज़ें हैं जैसे कि क्लच पार्ट वगैरह जो बदलने होते हैं वो बदलने ही होते हैं, बट आमतौर पे आप मान के चलो जीरो मेंटेनेंस वाली ये चीज़ है। उस हिसाब से कंपनी भी इसको यही कहती है कि जीरो मेंटेनेंस वाली चीज़ है, क्योंकि जो ज़्यादातर मूव होने वाले, ज़्यादातर हिलने वाले पार्ट होते हैं डीजल इंजन में, वो इसमें है नहीं। फिर यहाँ पे आपके पास में ये ब्रेक दिया गया है, जिसको आप अलग भी कर सकते हो। अगर आपको एक ही टायर के लगाने हैं तो उस हिसाब से आप अलग कर सकते हो, वरना आप इसको जुड़ा हुआ रहने दे सकते हो। ये आपका एक्सेलेटर है, इसको एक्सेलेटर को दबाएंगे तो गाड़ी आगे पीछे जाएगी। आगे पीछे के लिए फॉरवर्ड रिवर्स गियर दिया हुआ है, किधर दिया हुआ है ये देखो आपके पास में ये क्लच है, और आपके पास में ये जो आप देख पा रहे हैं पीटीओ की पावर जो है उसके लिए है। फॉरवर्ड और रिवर्स जो है वो आप यहाँ से कर सकते हो। ये रिवर्स एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, तीन गियर दिए गए हैं। और ऑटोमेटिक भी जो है जल्द ही सोनालिका बोल रही है कि ऑटोमेटिक ट्रैक्टर भी जो है हम बनाएंगे। तो ये अभी तो जो है मैनुअल है, आपके पास में तीन गियर रेशियोज आपको मिलते हैं। ये आपका लो रेंज, हाई रेंज है और न्यूट्रल है। ट्रांसफ़र केस को अगर आपको लो और हाई में डालना है तो ये लो में हो गया, ये न्यूट्रल हो गया और ये हाई आपके पास में यहाँ हो गया। ये पीटीओ जो है आपको रिवर्स चलाना, उल्टा भी चल सकता है पीटीओ, पीटीओ सीधा भी चल सकता है, न्यूट्रल जो है पीटीओ रहेगा तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। पीटीओ में अभी देखो यहाँ पे ये रोटावेटर लगा हुआ है और रोटावेटर जो है हम अभी इस खेत में चलाएंगे और देखेंगे कि क्या कैसा काम कर रहा है। फिलहाल पीछे की ओर ये आपके पास में जो इसको क्या कहते हैं मैं भूल रहा हूँ, लेकिन ये वॉल है जिससे वो प्रेशर होता है ना, कुछ ट्रॉलियों में लगा होता है कि प्रेशर से ऊपर नीचे उठती है, तो उसके लिए ये यहाँ पे दिया गया है। पीछे आपके पास में यहाँ कुछ टूल्स वगैरह रखने हैं तो उसकी जगह है। ये ऐसा ट्रायंगल जो है वो दिखता है यहाँ पे, और बाकी चीज़ें जो पीछे बाकी ट्रैक्टरों में होती है वैसे ही इम्प्लांट लगा सकते हो। आमतौर पे इसको इस्तेमाल में लेंगे भैया जो ग्रास कटर के रूप में इस्तेमाल में लेंगे, या जो अपने होते हैं ना कि Electric Tractor है तो जो अपने ये GreenHouse बने रहते हैं, पॉली हाउस, देखो वो देखो वहाँ बना हुआ वैसा, तो उसमें क्या होता है कि आपको डीजल वीजल का धुआं छोड़ना जो है वो गलत काम हो जाता है वहाँ पे, और वाइब्रेशन बहुत करता है, आवाज़ बहुत करता है, तो वो समस्या हो सकती है। तो ऐसी जगहों पे जो है पॉली हाउसेज वगैरह पे इसको काम में लिया जाएगा, जो कि एक इसका अच्छा यूज़ होगा, अच्छा इस्तेमाल इसका होगा। हॉर्न भी आप यहीं से बजा सकते हैं इसका। उसके बाद में ये जो आप देख पा रहे हैं हाइड्रोलिक मोटर का है। अब इसके बारे में एक अच्छी चीज़ है, हाइड्रोलिक मोटर अगर आपको नहीं चलानी, सिर्फ ट्रैक्टर ट्रैक्टर चलाना है तो हाइड्रोलिक मोटर आप बंद कर सकते हो ताकि इसकी बैटरी ज़्यादा चले, और हाइड्रोलिक मोटर चलानी है तो आप यहाँ से ये दबा दो। चलिए थोड़ा सा चला के देखते हैं।
चाबी घुमाई अपन ने, हाइड्रोलिक मोटर जो है वो चालू है, ये अपना पीछे लगा हुआ है, ये ऊपर उठा लिया अपन ने। अब मान लो अपने को कहीं जाना है तो अपन ने ये पीछे उठा के हाइड्रोलिक मोटर कर दी बंद, तो अपना जो है अब सिर्फ ट्रैक्टर चलेगा। लो रेंज से हटा के मैंने हाई में कर लिया है। और बढ़िया बात क्या है कि आप इस ट्रैक्टर को किसी भी गियर में उठा सकते हो, ऐसा नहीं है कि पहले गियर में उठाना पड़ेगा, तीसरे गियर में उठाना पड़ेगा, कोई भी आरपीएम ड्रॉप कहीं पे भी नहीं मिलेगा आपको, चाहे हाइड्रोलिक चल रहा है चाहे नहीं चल रहा है। तो मैं तीसरा गियर लगाया और उठाया और अपन चल दिए। ये देखो मैंने पीटीओ की पावर जो है वो बंद नहीं की है, ये बंद करता हूँ। चलो, बहुत ही बढ़िया जो है पिकअप इसका है, क्योंकि पहले मतलब जीरो की स्पीड से ही पूरा टॉर्क इसमें, पूरी क्षमता जो है इसमें मिलती है। क्षमता की बात कर लेते हैं, 25 किलोवाट का ये है सिस्टम इसका, और 500 किलो का पेलोड जो है ये क्षमता जो है उसकी है, पीछे 500 किलो का पेलोड आप बांध सकते हो। और जैसे आम ट्रैक्टर चलते हैं वैसे चलते हैं, बस ये आवाज़ थोड़ी कम करता है, आ, तो मतलब करता है ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही आवाज़ नहीं करता, लेकिन थोड़ी कम आवाज़ करता है। अब इसमें डिफरेंशियल लॉक तो है नहीं, तो हम ये देखते हैं कि क्या इस गड्ढे से ये निकल जाएगा या नहीं निकल जाएगा। हमने लगा लिया इसको एक नंबर गियर में और अब हम इसको चलाते हैं। निकल जाना चाहिए, ट्रैक्टर है, टायर ठीक है, हालांकि ये बड़ा ट्रैक्टर नहीं है, ये चीज़ हमें नहीं भूलनी चाहिए। ये देखो, ये हमें लगता है कि पलट जाएगा, लेकिन पलट नहीं रहा है यहाँ पे। ओहो हो, बहुत ही बढ़िया। अब हम इसको बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। तो ये सब कुछ है Sonalika Electric Tractor के बारे में। सोनालिका टाइगर सीरीज़ का एक ट्रैक्टर है और छः लाख रुपए जो है इसकी कीमत रखी गई है। फ़िलहाल अगर आपके कोई सवाल हो या कुछ ऐसी चीज़ हो जो मैं इस वीडियो में नहीं बता पाया हूँ तो वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या सोनालिका को फ़ोन लगा सकते हैं, उनसे ज़्यादा जानकारी पा सकते हैं। और जैसा कि मैंने बताया कि अपने नज़दीकी सोनालिका डीलर जो है उससे भी आप इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई है। पसंद आए दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। और जैसा कि मैं अपनी कार और बाइक वाली वीडियो में कहता हूँ कि हेलमेट पहनिए, सीट बेल्ट पहनिए, सुरक्षित चलिए। धन्यवाद।